हेलो दोस्तों, तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आपको HDFC बैंक में Quick Access Pin को कैसे सेट करना है। तो सबसे पहले हम HDFC का ऐप ओपन करेंगे और उसके बाद सेटअप Quick Access Pin पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमें अपनी कस्टमर आईडी को एंटर करना होगा और उसके बाद मोबाइल नंबर। तो मैं अपनी कस्टमर आईडी यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद हमारे नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को एंटर करना है। तो मैं ओटीपी देख लेता हूँ क्या आया है। ओटीपी एंटर करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें अपने कार्ड का पिन डालना होगा। डेबिट कार्ड का जो हमारा इस अकाउंट में है उसका पिन डालना है। तो हम मैं अपने डेबिट कार्ड का पिन डाल देता हूँ और उसकी एक्सपायरी डेट, तो आप अपने जो हो आपकी आपको वो डालना है। मैं अपनी एक्सपायरी डेट डाल देता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। देखिए मुझे बोला please enter correct debit card details, तो मेरी कुछ डिटेल गलत हो गई है तो मैं इसे सही करता हूँ और अब आगे बढ़ा देता हूँ। तो अब मुझे यहाँ पर न्यू 4 डिजिट पिन मांग रहा है, तो जो भी मुझे पिन बनाना है मैं वहाँ पर पिन डाल देता हूँ। तो मैं अपना पिन बना लेता हूँ। आपको भी जो आपको पिन पसंद हो वो पिन बनाना है। और इनेबल fingerprint, यदि आप ये ऑप्शन चालू कर देते, जैसे मैंने मान लीजिए अभी बंद कर दिया तो ये fingerprint से लॉगिन नहीं होगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि fingerprint से भी लॉगिन हो, तो मैं इसे इनेबल कर देता हूँ और कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मुझे बोला है कि ये पिन मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो ये पिन मैं नहीं बना सकता। तो चलिए ठीक है, मैं दूसरा पिन कोई बनाता हूँ, क्योंकि ये मैं पिछली बार बना चुका हूँ। तो यहाँ पर मुझे नए पिन में देना होगा, तो मैं यहाँ पर नया पिन बना लेता हूँ और कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे ये Quick Access Pin हमारा सेट हो गया है और यहाँ बता रहा है you have successfully set your quick access pin and touch ID. अब ये हमारी fingerprint से लॉगिन हो जाएगा यदि हम लॉगिन करेंगे। तो आपको यही प्रोसेस फॉलो करना है जो मैंने आपको बताया है। और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड का पिन आपको कैसे सेट या रीसेट करना है, तो वो वीडियो आप यहाँ आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.